चाणक्य जी ने कहा, यो ध्रुवाणी परित्यज्य अध्रुवं परिसेवते, ध्रुवाणी तस्य नश्यन्ति, अध्रुवं नष्टमेव ही। जो मनुष्य निश्चित को छोड़कर अनिश्चित के पीछे भागता है, उसका कार्य या पदार्थ नष्ट हो जाता है। चाणक्य जी कहते हैं कि लोभ से ग्रस्त होकर व्यक्ति को हाथ पांव नहीं मारने चाहिए, बल्कि जो भी उपलब्ध हो गया है उसी में संतोष करना चाहिए। जो व्यक्ति आधी छोड़कर पूरी के पीछे भागते हैं, उनके हाथ से आधी भी निकल जाती है। चाणक्य जी ने बहुत ही अच्छा जो श्लोक बोला है, कहा है अपने देश के लिए, इस जनता के लिए। यो ध्रुवाणी परित्यज्य अध्रुवम परिसेवते, ध्रुवाणी तस्य नश्यन्ति, ध्रुवम अध्रुवम नष्टमेव ही। यह बहुत ही अच्छा श्लोक है कि आप आधी को छोड़ के पूरी के पीछे भागते हैं, पूरा लेने के पीछे भागते हैं, ऐसा ना हो कि आधी भी आपके हाथ से निकल जाए। तो जो मिला है उसी में संतोष करिए।